Hey everyone, it's Navita and welcome back to my channel. तो आज मैं फर्स्ट टाइम ट्राई करने वाली हूँ resin art, जो कि मैं काफ़ी टाइम से ट्राई करने का सोच रही थी। सो फाइनली आज मैं बनाने वाली हूँ resin clock. वैसे तो मेरे पास resin art का कुछ ज़्यादा मटेरियल अवेलेबल नहीं है, बट जो भी है मैं उसी से वर्क करने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने लिया 12 इंच साइज़ का MDF board, क्योंकि यहाँ मेरी थीम ब्लू एंड वाइट है तो इसके बेस कोट के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ white acrylic colour. Because resin work थोड़ा सा मैसिव होता है तो टेबल को किसी प्लास्टिक शीट से कवर कर लें। मेरा बेस कोट कंप्लीट हो गया है तो इसको ड्राई होने के लिए रख देते हैं। तो यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ epoke resin, जिसमें हमें मिलती है 2 bottles, 1 resin and 1 hardener. Different resin को मिक्स करने का डिफरेंट रेशो रहता है। यहाँ पर इसको मिक्स करने का रेशो 3:1 है, जो कि बॉटल पर मेंशन किया गया है। Means 3 parts resin and 1 part hardener. तो इसको मेजर करने के लिए मैं ले रही हूँ ट्रांसपेरेंट डिस्पोजल ग्लास और इस पर मैं मार्कर से मार्क कर रही हूँ। अब मैं इसके अकॉर्डिंग ही resin और हार्डनर को मेज़र करूँगी, क्योंकि ये केमिकल होता है जो हेल्थ के लिए हार्मफुल होता है। तो पहले आपको ग्लव्स और मास्क वियर करना है और आपको वेंटिलेटेड एरिया में ही वर्क करना है। तो अभी मैं मार्क के अकॉर्डिंग मेज़र कर लूँगी। तो यहाँ पर मैंने 3 पार्ट्स resin ले लिया है और इसके बाद मैं लूँगी 1 पार्ट हार्डनर। अब हमें resin को बिल्कुल नॉर्मल स्पीड में 5 to 7 minute तक मिक्स करना है ताकि इसमें कोई बबल ना बने। यहाँ पर मेरे resin का कलर थोड़ा सा चेंज था, ये क्लियर नहीं था क्योंकि ये काफ़ी टाइम से मेरे पास रखा था और ये बोतल में थोड़ा ड्राई हो गया था। सो इसको प्रॉपरली मिक्स करने के बाद मैं इसको 3 पार्ट्स में डिवाइड कर रही हूँ, क्योंकि मुझे resin के 3 कलर शेड्स बनाने हैं।
तो यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ एक्रेलिक कलर्स, क्योंकि मेरे पास resin पिगमेंट्स नहीं है। और यहाँ पर मेरे पास एक गोल्डन डस्ट पाउडर है जो मैं यूज़ करने वाली हूँ। क्योंकि मेरी थीम वाइट एंड ब्लू है तो मैंने बनाया वाइट resin और ब्लू resin, उसके लिए मैंने यूज़ किया एक्रेलिक कलर्स। और थर्ड शेड्स के लिए मैंने यूज़ किया गोल्डन डस्ट पाउडर। तो यहाँ पर मैंने लिया ये वाइट resin. तो इसको स्प्रेड करने के लिए मैंने अपने हैंड ही यूज़ कर लिए ताकि अच्छे से पूरे बोर्ड पर स्प्रेड हो जाए, मीन्स कोई भी पार्ट छूटना नहीं चाहिए। और ये अच्छे से स्प्रेड हो गया है। और इसके बाद मैंने लिया ये ब्लू resin. तो मुझे समझ नहीं आ रहा था कि इसको किस पैटर्न में पोर करूँ, तो क्योंकि मैं first time resin art try कर रही हूँ तो मैंने बस इसको ऐसे ही पोर कर दिया। देखती हूँ क्या पैटर्न बनता है। और अभी मैं डालने वाली हूँ ये जो मैंने resin बनाया था गोल्डन डस्ट पाउडर से, बट इससे प्रॉपर गोल्डन शेड नहीं बनी थी, ये थोड़ा सा ब्राउनिश लग रहा था, बट मैंने इसको भी यूज़ कर लिया। अब resin में कोई बबल्स ना रहे इसके लिए हमें हॉट गन की ज़रूरत होती है, जो कि मेरे पास नहीं थी। तो यहाँ पर मैंने सिंपल हेयर ड्रायर ही यूज़ किया, बट ये भी वर्क कर रहा है और इससे हमारा resin मेल्ट हो रहा है और कलर्स भी स्प्रेड हो रहे हैं। तो मेरा जो काम है वो easy हो गया। यहाँ पर कलर्स अच्छे से मर्ज हो गए थे। तो देखते हैं इसका क्या रिज़ल्ट आता है। तो इसके बाद मैं इसको ड्राई होने के लिए रख देती हूँ। नेक्स्ट डे हमारा resin कम्प्लीटली ड्राई हो गया है और इसका जो रिज़ल्ट आया है वो बहुत ही अच्छा आया है। तो सबसे पहले मैं इसको डिवाइड कर रही हूँ 12 पार्ट्स में और इसके लिए मैं 30 डिग्री के डिफरेंस पे मार्क कर रही हूँ, क्योंकि हमें 12 क्लॉक नंबर्स पेस्ट करने हैं जो हमें इसके अकॉर्डिंग ही पेस्ट करने हैं। मैंने ऑनलाइन ये क्लॉक सिस्टम ऑर्डर किया था जिसमें मुझे ये क्लॉक हैंड्स एंड नंबर भी मिले थे। तो इसको मैं सेट कर लेती हूँ।
सो यहाँ पर मेरा पूरा क्लॉक सिस्टम सेट हो गया है। अभी मैं इसमें बैटरी इंसर्ट करके देखती हूँ। सो फाइनली ये मेरी resin clock बनकर रेडी हो गई है और ये वर्क भी कर रही है। I hope आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और share करना मत भूलिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ subscribe my channel और comment बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि मैं नेक्स्ट टाइम कौन सा art ट्राई करूं। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.